जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि मंत्र जप करते समय हमारे जो ये वाला हिस्सा है, नाक के बीच वाला जो हिस्सा है यहाँ पर, और हमारा ये जो आज्ञा चक्र है इसके बीच का जो हिस्सा है यहाँ पर दबाव क्यों महसूस होता है। ऐसा विशेष रूप से तब होता है जब हम मानसिक जप करते हैं। उपांशु जप करते समय ऐसा नहीं होता है, लेकिन मानसिक जप करते टाइम ऐसा होता है। और ये प्रश्न भी पूछा है हमारे एक सब्सक्राइबर ने, तो इसी विषय पे मैं आज आपको जानकारी दूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी दबा देना और वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको जानकारी देता हूँ कि आखिर ऐसा होता क्यों है। देखिए दोस्तों, जब भी हम किसी भी मंत्र का जाप करते हैं तो मंत्र जप करने से हमारे शरीर के जितने भी, जितने भी मार्ग हैं, जहाँ जहाँ पर हमारे शरीर के चक्र हैं, जहाँ जहाँ पर हमारी शक्तियाँ वास करती हैं, जहाँ जहाँ पर हमारे जो ऊर्जा चक्र हैं, जब मंत्र का जाप हम करते हैं तो उस मंत्र के जाप से एक तरंग उत्पन्न होती है, ध्वनि की तरंग। वो ध्वनि की तरंग हमारे उन ऊर्जा चक्रों से जाकर के टकराती है, जिससे हमारे जो ऊर्जा चक्र हैं वो जागृत होना शुरू हो जाते हैं और वो अपनी उच्चतम गति पर पहुंच जाते हैं। जब वो उच्चतम गति पर पहुंचते हैं तो वहाँ से भी एक ऊर्जा का निर्माण होता है। वो ऊर्जा जो क्रिएट होती है उन चक्रों के घूमने की वजह से, तो उस घूमने की वजह से तो वहाँ पर एक हवा का दबाव होता है, यानी कि एयर का प्रेशर हमारे उन चक्रों से निकलता है और उसी के फलस्वरूप हमें ऐसी फीलिंग होती है कि हमारे आज्ञा चक्र पे दबाव हो रहा है, हमारे नाक के पीछे वाले हिस्से पे दबाव हो रहा है, हमारे गले में दर्द हो रहा है, हमारे हृदय में दर्द हो रहा है, हमारी नाभि में दर्द हो रहा है। जितने भी साधक हैं, जितने भी भक्त हैं, उन सभी के साथ में ऐसा होता है, क्योंकि ये शुरुआती दौर में इस तरीके की घटनाएं हमारे साथ में घटित होती हैं। हम चाहे मंत्र का जाप करें, हम चाहे ध्यान करें, हम चाहे योग साधना करें या हम चाहे तंत्र साधना करें, क्योंकि हमारे शरीर में सात चक्र हैं, कुंडलिनी शक्ति है। इन सात चक्रों के अलावा भी बहुत सारे सूक्ष्म चक्र और भी हैं। तो हर जगह पर मंत्र का प्रभाव जाता है, हर जगह पर मंत्र की ऊर्जा जाती है, उससे एक ऊर्जा चक्र जो होता है वो घूमने लगता है, उससे दबाव होता है। तो इसी वजह से हमारे साथ में ऐसी घटना घटित होती है और विशेष रूप से तब ज़्यादा होती है जब हम मानसिक जाप करते हैं, क्योंकि जो हमारा मानसिक जाप होता है उसमें हम अंदर ही अंदर मंत्र का जाप करते हैं, यानी कि हम अंदर ही अंदर मंत्र का उच्चारण करते हैं, तो वो जो ध्वनि की तरंगें हैं वो अंदर ही अंदर घूमती रहती हैं और ज़्यादा प्रेशर लगाती हैं हमारे चक्रों पे। बल्कि उपांशु जाप करने से हम जैसे कि अब जैसे कि मैं बोल रहा हूँ तो मेरे बोलने से सारी ऊर्जा बाहर निकल रही है, बाहर निकल रही है, क्योंकि जो ध्वनि की तरंग है वो बाहर की तरफ निकल रही है, जैसे आप लोग सुन रहे हो। अगर मैं बिना बोले बोलूँगा तो मेरी वो जो ध्वनि की तरंगें हैं वो अंदर के अंदर ही ज़्यादा ज़्यादा गति करेंगी, अंदर के अंदर ही अंदर ही रह जाएंगी और अंदर ही जो हमारे चक्र हैं, जो हमारी सूक्ष्म शक्तियाँ हैं, कुंडलिनी शक्ति है, उन पर जा कर के वो दबाव बनाएंगी, उन पर जा कर के वो टकराएंगी। तो उनके उन, उन उनसे जो स्पंदन पैदा होगा उससे हमारी कुंडलिनी शक्ति जल्दी जागृत होगी, हमारे ऊर्जा चक्र जल्दी जागृत होगी। इसीलिए हमारे शास्त्रों में मानसिक जाप सबसे श्रेष्ठ जाप बताया गया है और सबसे उत्तम जाप बताया गया है कि मानसिक जाप करने से सबसे जल्दी मंत्र सिद्ध होता है। वो इसी वजह से होता है जो मैंने आपको रीज़न बताया। और इसके अलावा लेकिन ऐसा नहीं है बिल्कुल भी कि अगर आप मानसिक जाप नहीं कर रहे हो तो आपको मंत्र सिद्धि प्राप्ति नहीं होगी। बिल्कुल होगी, क्यों नहीं होगी। आप वाचिक जप करोगे तब भी आपको मंत्र सिद्धि मिलेगी, उपांशु करोगे तब भी मिलेगी और मानसिक करोगे तब भी मिलेगी। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि मानसिक जाप करने से ज़्यादा जल्दी सिद्धि प्राप्त होती है और उपांशु और वाचिक जाप करने से थोड़ा समय आपको ज़्यादा लग सकता है, मंत्रों की संख्या भी आपको ज़्यादा जपनी पड़ सकती है, इतना ही फ़र्क होता है। बाकी सिद्धि और शक्ति और पावर एक जैसी ही मिलती है। अब इस चीज़ को कई इस चीज़ को कई लोग समझ ही नहीं पाते। वो सोचते हैं कि यार पता नहीं क्या हो रहा है हमारे साथ में, क्या दिक्कत है, क्या समस्या है, ऐसा क्यों हो रहा है, हम मंत्र का जाप कर रहे हैं, हम साधना कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, पाठ कर रहे हैं, तो उनको समझ ही नहीं आता। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ वीडियो बना करके, मेरी और भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं इस विषय के ऊपर, वो भी अगर आप देखोगे, जो कि मैंने डिटेल में बना रखी है, पंद्रह पंद्रह मिनट की, दस दस मिनट की, बीस बीस मिनट की वीडियो मैंने बना रखी है। तो अगर आप मेरे चैनल पे मेरी सभी वीडियोस को देखोगे तो इतनी ज़्यादा नॉलेज आप लोग को मिल जाएगी कि आधे से ज़्यादा भगत आप खुद ही बन जाओगे। किसी ओझा के पास, किसी सोखा के पास, किसी भगत के पास आपको जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मैं बता रहा हूँ आपको 80-90 परसेंट भगत तो आप सिर्फ मेरी वीडियो देख करके नॉलेज गेन करके बन बन जाओगे। बाकी थोड़ा बहुत 10-20 परसेंट का जो काम रह जाएगा वो आप साधना करके कर लोगे। तो ये चीज़ है। तो इसी वजह से हमारे साथ में दोस्तों ऐसा होता है और आशा करता हूँ कि जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना। मिलूंगा आप सभी से अगली वीडियो में। जय माता रानी की।